हर कोई इंसान चाहता है कि उसकी immunity सबसे अच्छी हो और immunity को अच्छी करने के लिए लोग बोलते हैं कि आप एक्सरसाइज करो। एक्सरसाइज करने से immunity कैसे बढ़ती है इसके ऊपर कोई चर्चा नहीं करता। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि ब्लड के साथ ही एक और circulatory system होता है, मतलब हार्ट वाला जो circulatory system होता है उसके साथ ही एक और circulatory system होता है हमारे शरीर के अंदर, जो एक्सरसाइज करने से हमारी immunity के अंदर इजाफा करता है और उसको बोलते हैं lymphatic system. तो यहां पर हम केवल ओवरव्यू यानी किसी टेक्निकलिटी में नहीं जाकर केवल ये समझेंगे कि हमारे जो Body Fluids हैं वो किस प्रकार से रहते हैं और उनका Circulation कैसे होता है। तो इस बारे में आपको पता है कि हमारे शरीर के अंदर दो महत्वपूर्ण अंग होते हैं, एक होता है हार्ट और एक होता है लंग्स। और ये जो हार्ट और लंग्स हैं दोनों के दोनों अपने अपने काम करते हैं। हार्ट जो है वो बार बार धक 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 करता है और लंग्स जो है वो भी कंप्रेस और रिलैक्स होता है। और इससे क्या है कि हमारे पूरे बॉडी के अंदर Circulation चलता है ब्लड का, मगर ब्लड के साथ ही उसके अंदर लिम्फ का भी Circulation चलता है। और ये महत्वपूर्ण क्या है ये इसको समझने की कोशिश करते हैं। मोटे तौर पर हम तीन चीजों को समझते हैं, एक हमारा लंग्स होता है, एक हार्ट है और एक बाकी पूरी की पूरी बॉडी है। तो जो ब्लड है उसको हार्ट बॉडी के पास में पंप करता है और बॉडी से वो दोबारा से हार्ट के अंदर चले जाता है। तो यहां पर दो अलग कलर के एरो मैंने इसलिए लगाए हैं कि ये रेड कलर का एरो ये बताता है कि हार्ट से ऑक्सीजन लिया हुआ जो पूरा ब्लड है वो बॉडी की तरफ जा रहा है और बॉडी से ऑक्सीजन जिसकी खत्म हो जाती है उस वाले ब्लड को वापस हार्ट की तरफ भेज दिया जाता है। तो हार्ट जो धक धक करता है उसके अंदर वो पंप कर रहा होता है बॉडी के अंदर पूरे खून को, और बॉडी के अंदर हर जगह ऑक्सीजन फैलाने के बाद के अंदर और कार्बन डाइऑक्साइड कलेक्ट करने के बाद में जो ब्लड है वो वापस हार्ट की तरफ पहुंच जाता है। यानी कि ब्लड एक हिस्से के अंदर ऑक्सीजन वाला होता है और दूसरे हिस्से के अंदर बिना ऑक्सीजन का होता है। अब उसके अंदर ऑक्सीजन भरने का काम करता है लंग्स। तो चलिए हार्ट के चार हिस्से बना देते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। इसके अंदर जो नीचे वाले हिस्से होते हैं ये बड़े पावरफुल होते हैं और ऊपर वाले हिस्सों के अंदर उतना पावर नहीं होता। ऊपर वाले हिस्से के पास में ज्यादा काम नहीं होता, उसका काम सिर्फ इतना होता है कि नीचे वाले हिस्से के अंदर वो ब्लड को डाल दे और फिर जो नीचे वाला हिस्सा है उसके पास ज्यादा काम होता है, उसको जोर से कंप्रेस करना पड़ता है और वो जो कंप्रेशन है वही पूरे के पूरे बॉडी के अंदर घूम जाता है। साथ ही के अंदर जो दूसरे हिस्से का जो कंप्रेशन है वो क्या करता है उसको देखते हैं। तो देखिए पहले इन चारों को नंबरिंग कर लेते हैं। इसको एक बोल देते हैं, इसको दो बोल देते हैं, इसको तीन बोल देते हैं और इसको चार बोल देते हैं ताकि हमको समझने में आसानी रहे। साथ ही के अंदर राइट वाले दोनों हिस्सों को हम रेड कर देते हैं क्योंकि यहां पर ऑक्सीजनेटेड यानी कि ऑक्सीजन लिया हुआ ब्लड होगा और लेफ्ट वाले हिस्से को हम ब्लू कर देते हैं। तो यानी कि हमारे पास में चार हिस्से हो गए हैं, दो रेड हैं और दो ब्लू हैं। अब हमें यह पता है कि ये जो नीचे वाले दोनों हिस्से हैं ये बड़े पावरफुल हैं, यानी कि ये चौथा और ये जो तीसरा हिस्सा है ये बहुत पावरफुल है और ये जो दो और एक है इनके अंदर पावर कम है। अब हार्ट काम कैसे करता है, नीचे दो हिस्से हैं और ऊपर दो हिस्से हैं। जब नीचे वाला दबता है तो ऊपर वाला रिलैक्स होता है, ऊपर वाला दबेगा तो नीचे वाला रिलैक्स, यानी कि हार्ट हमेशा इस प्रकार से काम करता है। तो देखिए नीचे वाले जो दो हिस्से हैं ये पावरफुल हिस्से हैं। सबसे पहले ये दबा, इसको दबते ही ये पूरा का पूरा ब्लड बॉडी में गया और बॉडी वाला जो पूरा ब्लड था ऊपर वाले हिस्से यानी कि एक नंबर के अंदर आ गया। मगर यहां पर हमारा मकसद पूरा नहीं हुआ। हमारा मकसद ये होगा जब उस वाले हिस्से के अंदर जो अभी हमारे पास में डीऑक्सीजनेटेड।
यानी कि जो नीले कलर का जो ब्लड जो हमने दिखा रखा है उसको वापस लाल कन्वर्ट करके बॉडी के पास में भेजा जाए। मगर इसका जो काम है वो काम करता है लंग्स। तो देखिए तीन नंबर से जो ब्लड निकला था ये बॉडी की तरफ गया था और साथ ही के अंदर बॉडी से घूम के ये पहले नंबर वाले कंपार्टमेंट में चले गया था। अब जब ऊपर वाले जो दोनों हिस्से हैं ये दबेंगे, यानी कि ये इस तरफ वाला हिस्सा दबेगा, पहले इसको समझते हैं, तो यहां से ब्लड नीचे की तरफ आ जाएगा। तो अब हम ये देखेंगे कि ये चार नंबर वाला जो कंपार्टमेंट है ये जब दबता है तो क्या होता है। हालांकि जैसे मैंने बताया अभी तीन नंबर और चार नंबर वाला कंपार्टमेंट एक साथ दबते हैं, मगर अब हम इसको बारी बारी से समझ रहे हैं। तो एक नंबर वाला कंपार्टमेंट जब यहां पे दबा तो चार नंबर वाले में आ गया और चार नंबर वाला जैसे ही दबेगा तो ये लंग्स के अंदर चले जाएगा। लंग्स के अंदर ही कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का एक्सचेंज होता है, मतलब जब हम सांस खींचते हैं तो ऑक्सीजन खींचते हैं और अब जब हम सांस छोड़ते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। तो इस बार जब पंप हुआ है वहां से ब्लड तो वो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने के लिए सीधा लंग्स के अंदर आ गया और लंग्स के साथ ही के अंदर कुछ हिस्सा जो है वो दूसरे नंबर वाले कंपार्टमेंट, मतलब अगले कंपार्टमेंट के अंदर वो चले गया है। तो देखिए इस वाले हिस्से ने जैसे ही इसको पंप किया तो ये लंग्स के पास में चले गया और यहां पर वो लाल कलर का हो गया, मतलब उसने कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ दी है और ऑक्सीजन ले ली है और साथ ही के अंदर ये इस वाले कंपार्टमेंट के अंदर आ गया। अब यहां पर आने के बाद में भी क्या होगा, जब ये ऊपर वाला जो पोर्शन है ये दबेगा तो ये नीचे की तरफ आ जाएगा और जब नीचे वाला जब कंप्रेस होएगा तो बॉडी की तरफ चले जाएगा। तो नीचे वाला जो हिस्सा है जिसके भी दो हिस्से हैं, जैसे ही उसने कंप्रेस किया ब्लड कहां गया, बॉडी के अंदर और साथ ही के अंदर लंग्स के अंदर, और साथ ही के साथ के अंदर जो ऊपर वाला जो पोर्शन है ये जैसे ही नीचे वाला कंप्रेस होगा ये रिलैक्स हो जाएगा और जब ये रिलैक्स हो रहा है तो बॉडी के तरफ से जो घूम के जो ब्लड आ रहा है वो इसके एक हिस्से के अंदर और लंग्स के अंदर से जो घूम के आ रहा है वो दूसरे हिस्से के अंदर आ गया है, यानी कि दोनों हिस्से से इसके अंदर ऊपर वाले हिस्से में ब्लड आ गया। अब ये जब दबेगा तो नीचे वाला रिलैक्स हो जाएगा, जब नीचे वाला रिलैक्स होगा तो ऊपर वाला जो ब्लड है वो नीचे वाले दोनों चैम्बर्स के अंदर चले जाएगा। फिर नीचे वाला जब चैम्बर दोबारा से पिचकेगा तो वो जो ब्लड है वो बॉडी और लंग्स के अंदर चले जाएगा, यानी कि दो साइकिल यहां पर एक साथ में चल रही है, एक नहीं दो साइकिल्स होती हैं। अब इस पूरे को एक साथ में समझते हैं। नीचे वाले जो दोनों पोर्शन है जैसे ही पंप हुआ ये जो ब्लड है ये दोनों तरफ चले गया, साथ ही के अंदर ऊपर वाला जैसे ही रिलैक्स हुआ ये घूम के इन दोनों पोर्शंस के अंदर ऊपर वाले पोर्शंस के अंदर आ गया और जैसे ही ऊपर वाले जो पोर्शंस हैं ये कंप्रेस होंगे और ये नीचे वाला रिलैक्स होगा तो ये नीचे चले जाएगा। तो यहां पर दो तरीके के Circulation एक साथ में चल रहे हैं। इसको बीच के अंदर से अगर लाइन कर देते हैं तो हार्ट से बॉडी के बीच के अंदर एक Circulation और हार्ट से लंग्स के बीच के अंदर दूसरा Circulation, दो Circulation साथ साथ में चल रहे हैं। अब ये सारी बात तो हो गई है हार्ट की, उसका किस तरीके से Circulation है, मगर Circulation में क्या होता है, ब्लड, और वो ब्लड कहां पे घूमता है, वो ब्लड वेसल्स के अंदर घूमता है, यानी कि पूरे के पूरे बॉडी के अंदर जो ब्लड वेसल्स हैं वहां पर ब्लड घूमता रहता है और वो सीधा का सीधा ये दो Circulation पूरे करता है। मगर इसके अंदर एक खास चीज और आ जाती है, जो वो वेसल्स हैं उन वेसल्स के अंदर ब्लड जहां पर घूम रहा है साथ ही के अंदर वो लीक भी होता रहता है, यानी कि दिन भर के अंदर ये जो पूरा Circulation हो रहा है इसके अंदर तकरीबन तीन से चार या पांच लीटर जो ब्लड है उसके अंदर से कुछ सीरम निकल के और साइड के अंदर बह जाता है, पूरी बॉडी के अंदर चले जाता है, जो Circulation के अंदर डायरेक्टली वापस नहीं आता। तो lymphatic system को हम समझते हैं। यहां पर एक ह्यूमन बॉडी मैंने बनाने की कोशिश की है और साथ ही के अंदर इस हार्ट को और कुछ मैंने वेसल्स बना दी हैं ताकि आइडिया हो जाए। अब इसके साथ ही मैं कुछ और भी वेसल्स बना रहा हूं और ये सारी की सारी जो अलग कलर की हैं ये लिम्फ नोड्स हैं, लिम्फ वेसल्स हैं, मतलब ये एक lymphatic system है। जैसा मैंने आपको बताया कि ब्लड जो है वो अपने circulatory system के अंदर पूरी की पूरी बॉडी के अंदर फैल रहा है, मगर वो जहां पे जा रहा है, जिन ब्लड वेसल्स में से घूम रहा है, वहां से थोड़ा थोड़ा करके जो उसका जो लिक्विड है यानी कि उसका जो सीरम है वो साथ साथ के अंदर लीक भी होता रहता है। जो ब्लड की जो वेसल्स हैं अगर वो कंप्लीटली प्लास्टिक की तरह अगर हो जाएंगी तो फिर तो घूमते रहे चाहे वेसल्स के अंदर, क्या फर्क पड़ता है। उसको जो एक्सचेंज करना है, जो ऑक्सीजन एक्सचेंज करनी है, उसके लिए उसकी संरचना ऐसी होनी पड़ती है ताकि उसके अंदर से जो गैस है वो निकल के टिश्यूज तक पहुंच सके, तभी तो वहां पर ऑक्सीजन जाएगी। तो ये ऑक्सीजन जाने के चक्रों के बीच के अंदर थोड़ा थोड़ा सा जो उसके अंदर से लिक्विड है वो भी उसमें से रिश्ता रहता है पूरे के पूरे circulatory system के अंदर। यानी कि ब्लड का जो सीरम है, जिसको पानी आप कह सकते हो, थोड़ा सा पानी सा जैसा होता है, वो रिस रिस के इंटरस्टिशियल सेल्स के अंदर जाता रहता है और वो फिर भरना शुरू हो जाता है। मगर वहां पर अगर जाता ही रहेगा और उसको वापस अगर ब्लड के अंदर नहीं डाला जाएगा तो पूरे के पूरी बॉडी के अंदर स्वेलिंग आ जाएगी। तो ये जो lymphatic system है यही काम करता है। जितना भी सीरम है जो कि ब्लड से रिस के इंटरस्टिशियल सेल से होके इधर उधर इकट्ठा हो गया, उसको वापस इकट्ठा करके और वो हार्ट की तरफ वापस भेज देता है। मतलब जो वेन जा रही होती है उसके अंदर वापस उसको सम्मिलित कर देता है। मगर इसके साथ ही इसके और भी बड़े बड़े फंक्शंस हैं, जिसके अंदर एक सबसे बड़ा फंक्शन है वो है immunity, यानी कि वो इम्यूनाइजेशन प्रोवाइड करता है। कैसे करता है? अब ये समझिए कि जो ब्लड वेसल्स होती हैं वो उसके अंदर जो स्पेस है गैस को एक्सचेंज होने के लिए और जो सीरम है उसको निकलने के लिए वो बहुत ही कम होती है। मगर ये जो lymphatic system है ये जहां जहां से पानी को या सीरम को जो इकट्ठा करके और वापस ब्लड के अंदर डाल रहा है, इसके अंदर स्पेस बहुत ज्यादा होती है। और ये स्पेस इतनी ज्यादा होती है कि इसके अंदर अगर कोई वेस्ट मटेरियल है, कोई बैक्टीरिया, वायरस वगैरह ऐसी जितनी भी चीजें हैं वो शरीर निकाल निकाल के इसके अंदर फेंक देता है और फिर ये यहां से निकल के लिम्फ नोड्स की तरफ जाती हैं। लिम्फ नोड्स आप समझते होंगे, जैसे यहां पर ये आप टॉन्सिल्स हैं, ये लिम्फ नोड्स हैं, यहां पर कई जगह पूरे के पूरे जो बॉडी है इसके अंदर गोलियां टाइप होती हैं। ये गोलियां जो हम सोचते हैं कि ये फालतू चीज है, नहीं, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं। यहां पर जितना भी ये पानी है, जितना घूम के आया है ब्लड से रिस के जितना भी निकला है, ये सारा इकट्ठा होके यहां पे आ रहा है और उसके अंदर जो हानिकारक बैक्टीरिया, वायरस वगैरह हैं वो भी उसके अंदर साथ ही के अंदर मिले हुए हैं। तो ये जो गोलियां हैं छोटी छोटी सी, जो पूरे के पूरे बॉडी के अंदर तीन चार सौ गोलियां होती हैं, ये फैली हुई होती हैं, ये पूरे को उसको एनालाइज करती हैं और एनालाइज करने के बाद के अंदर अगर उसको यूं लगता है कि वहां पर कोई बैक्टीरिया, वायरस, कोई ऐसी कोई चीज है जो बॉडी की नहीं है और जो बॉडी के लिए हानिकारक है उसको वहां पर उसको खत्म कर दिया जाता है। तो अब आप ये सोचिए कि बॉडी को immunity देने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी क्या है? सबसे ज्यादा जरूरी यह है कि वो चीजें जो हैं फॉरेन पार्टिकल्स हैं उनको मार दिया जाए। और वो हो कहां रहा है? वो पूरा का पूरा इन लिम्फ नोड्स के अंदर, पूरे lymphatic system के अंदर हो रहा है, क्योंकि ब्लड के अंदर तो इतनी जगह ही नहीं है जहां से बैक्टीरिया अंदर घुस सके या निकल सके। ये पूरा का पूरा काम अलग अलग टिश्यूज के अंदर हो रहा है। और ये जो लिम्फ नोड्स होते हैं और जो lymphatic system है, इनके भी अपने जो spleen करके कुछ ऑर्गन्स होते हैं, वहां पर नए नए immunity वाले सेल बनते हैं। अब ये सेल कहां पे हैं सारे के सारे? ये लिम्फ के अंदर घूम रहे हैं। और साथ ही के अंदर थोड़े बहुत जो सेल्स हैं जो लिम्फ के हैं, ये immunity प्रोवाइड करने वाले, ये ब्लड के अंदर भी जाते हैं, मैच्योर होते हैं और किसी भी तरीके के अटैक को रोकते हैं। यानी कि सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, इस लिम्फ सिस्टम जो है ये इम्यूनाइजेशन को आपको स्ट्रॉन्ग करता है। यहां पर ही वो बीटा सेल्स वगैरह करके करते हैं, जिसको हम आगे कभी जानेंगे, जो कि ब्लड के अंदर जाकर एंटीबॉडी को प्रोड्यूस करने का काम करते हैं। वो सब की जो उत्पत्ति है वो करीब करीब देखा जाए तो एक तरीके से lymphatic system के अंदर होती है। अब बात आ जाती है उस बात की जिससे मैंने शुरुआत की थी। आप अगर एक्सरसाइज करते हैं तो क्या होता है भाई? एक्सरसाइज अगर आप करोगे तो आपका Circulation तेजी से होगा। Circulation तेजी से होगा तो क्या है कि ज्यादा से ज्यादा जो फ्लूइड है वो लीक होकर आपकी बॉडी के अंदर जाएगा। उस बॉडी के अंदर जो ज्यादा अगर चीजें लीक होकर जाएंगी तो यानी कि वो सेल्स के बीच के अंदर बहुत ज्यादा घूमेंगी, और वो सेल्स के अंदर बहुत ज्यादा घूमेंगी तो वहां से बहुत सारे जो कचरा है उसको भी इकट्ठा किया जाएगा, बैक्टीरिया है अगर कोई फॉरेन पार्टिकल है उसको भी इकट्ठा करके और lymphatic system के अंदर डाल दिया जाएगा। lymphatic system के अंदर वो सीधा जाएगा लिम्फ नोड्स के पास में, जहां पर उसका पूरा का पूरा हिसाब बराबर कर दिया जाएगा। तो ये सब हुआ किससे? ये सब हुआ जब आपने एक्सरसाइज की, जब आपने दम लगाया, जब आपका Circulation बढ़ा। अब वो Circulation को बढ़ाने के लिए आप चाहे तो आप एक्सरसाइज कर लो या पूरे बॉडी की बार बार मसाज करवाते रहो, एक ही बात है। मगर Circulation जो है इसको हमने जितना ज्यादा अच्छा किया उतना ही ज्यादा बड़े बड़े जो पार्टिकल्स हैं इधर उधर कहीं पर दबे हुए थे वो सब उन सेल्स के संपर्क में आ गए जो इनका काम तमाम कर सकते थे, अदरवाइज वो कर नहीं पाते। तो देखिए ये है फायदा एक्सरसाइज करने का। और साथ ही के अंदर आप ये भी समझ गए कि ये Circulation वगैरह कैसे होता है। इसको समझाने में मैंने कम से कम टेक्निकल चीजों का इस्तेमाल किया है, क्योंकि ये केवल ओवरव्यू है। हर एक टेक्निकल डिटेल के बारे के अंदर जो वीडियोस मैं बना रहा हूं जो कि सिलेबस के हिसाब से है वो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। ये वीडियो तो मैंने खास तौर पर आपके लिए बनाया था ताकि आप नॉन टेक्निकल लोगों को, अपने माता पिता भाई बहनों को भी इस वीडियो को दिखा के समझा सको कि इस प्रकार से चीजें हमारे शरीर में होती हैं और हर एक जो फंक्शन है हमारी बॉडी का उसके इस प्रकार से ओवरव्यू वीडियोस मैं बना रहा हूं। आप खुद भी अपनी जानकारियां बढ़ाइए और सबसे जरूरी क्या है, सबसे जरूरी है immunity के लिए कि आप एक्सरसाइज करिए। आप जितना स्वस्थ रहेंगे उतना ही ज्यादा आप प्रोग्रेस करेंगे। धन्यवाद।